Raipur से बड़ी खबर है, महादेव सट्टा ऐप मामले में Police का एक्शन। पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। तीनों आरोपी खातों की व्यवस्था का काम करते थे। आरोपियों ने मजदूरों के नाम से 150 खाते खुलवाए। मजदूरों को 10 से तीस हजार रुपए का लालच दिया। खाता खुलने के बाद पासबुक एटीएम मुंबई भेज दिया और इन खातों में करोड़ों का ट्रांजैक्शन किया जा रहा था। तो महादेव सट्टा एम मामले से जुड़ा हुआ ये बड़ा अपडेट, एक बड़ा खुलासा सामने आ रहा है। पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। यही वो तीनों आरोपी हैं। इन तीनों पर ये आरोप है कि ये खातों की व्यवस्था करते थे। ये क्या करते थे कि ये जो गरीब मजदूर होते हैं उनके खातों का इस्तेमाल करते थे करोड़ों का ट्रांजैक्शन करवाने के लिए, और इसकी एवज में उन मजदूरों को 10 से तीस हजार रुपए का लालच इनकी तरफ से दिया जाता था। जी मीडिया संवाददाता राजेश निषाद हमारे साथ जुड़ गए हैं। राजेश, जिन तीन आरोपियों को पकड़ा गया है ये कौन है, कहां के रहने वाले हैं और किस तरह से ये मदद करते थे इस पूरे घोटाले में?
जी बिल्कुल, देखिए Raipur पुलिस ने महादेव ऑनलाइन सट्टा ऐप से जुड़े मामले में कहीं ना कहीं एक बड़ी कार्रवाई की है और खासकर ये पहला ऐसा मामला है जिसपे उन तक पुलिस पहुंची है जो पूरी तरह से महादेव सट्टा ऑनलाइन ऐप पे जो खातों का जो आ, काफी करोड़ों रुपए का जो लेन देन होता है, वो खाते जो खुलते हैं उन खातों को खुलाने वालों को Raipur पुलिस ने दबोचा है। देखिए एक जो है महेश तांडी जो Raipur का रहने वाला है, इसके साथ जो दो अन्य आरोपी हैं ये भिलाई के रहने वाले हैं। खास बात यह है चूंकि महेश तांडी उड़ीसा का मूलतः रहने वाला है, लेकिन यहाँ लंबे समय से वो रहता था और यहाँ कपड़े के दुकान पे काम भी करता था। यहाँ से वो कुछ समय बाद उड़ीसा गया, उड़ीसा में एक व्यक्ति से उसकी मुलाकात हुई, वहीं से कहीं ना कहीं उससे संपर्क होने के बाद वो उन तक जो है वो खाते खा, जो खाते खुलवाए जाते थे उनको वहां तक बस और कुरियर अलग अलग माध्यमों से भेजा जाता था। और यहां से जो तमाम लोगों को, खासकर ऐसे लोग जो रिक्शा चलाने वाले, जो मजदूरी करने वाले या जो सब्जी बेचने वाले, जो इस तबके के जो लोग थे, उनसे दस हजार से लेके बीस हजार रुपए कमीशन पे उनसे उनके खाते लिए जाते थे, उनके खाते खुलवाए जाते थे और उन खातों को उड़ीसा भेजा जाता था। फिर उड़ीसा के माध्यम से मुंबई, पुणे जैसे बड़े शहरों पे उन खातों को भेजा जाता था। और खास बात यह है उनपे उन खातों के साथ साथ उनके एटीएम कार्ड भी होते थे और इन्हीं खातों पे कहीं ना कहीं जो महादेव ऑनलाइन सट्टा ऐप का जो पैसा है, करोड़ों रुपए, वो जमा होता था और वहीं से जो लेन देन का जो सिलसिला है वो चला करता था। तो कहीं ना कहीं Raipur पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है और इस मामले में एक नया तार अब उड़ीसा भी जुड़ गया है। अब पुलिस उक्त जो आरोपी है अन्य जिस तक ये खाता पहुंच रहा था, पुलिस वहां तक पहुंचने की कोशिश करेगी। उसके बाद परत दर परत अलग अलग लोगों तक पहुंचने की कोशिश Raipur पुलिस की ओर से की जाएगी। जी।
ठीक है राजेश, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। तो अभी और भी कड़ियां जुड़ना बाकी है इस मामले में।